कर लिए जो उन्होंने कह दिया कि 6 मैंने 8 मैंने 10 मैंने 15 मैंने में कप्रीट करके जाएंगे जो हम कहेंगे आपके साथ में चोटे जोटे जोगे हैं और मैं इसे यही सब पूछना चारे कि कोई कुछ बचा है तो कागस पे लिखके भेज़ देना क्योंकि यहां तो ऐसे कागस चल रहे थे मैंने यह का कि कोई गया के नहीं दिल भी किसी में बात ठीके नहीं उनसे उन्होंने का कागस देते जाओ मैं आपको देता जाओंगा मेरे पास पैसे कि कमी नहीं है बस इतना बताओ कि क्या काम करना है यही है फरक बाती जन्ता पाजी के सरकार और पिशनी सरकार दूसरी बात एक जो यह कहते हैं वो करके जाते हैं जब पहने इनने यह गोशना शुरू कर दी थी तो मैंने भी यूनस खान से कहा और हमारी अधिकारियों से कहा कि यह इतने सारे अनाउंस्मेंट कर रहे हैं यह की मंत्री हैं जो ऐसा अनाउंस्मेंट करके जाते हैं होई भी सकता कि इतने सारे काम रखते में आ जाएंगे और क्या लोग इतना सब कहके जा रहे हैं यह तो चले जाएंगे मुसीबत हमारे सुन पर आएगी तो यह क्या करता है यह क्या मैं आज दिन जग आपकों सब को गिंती करके दिलाना चाहती हूँ कि जो जो रोड इन्होंने गोशत की चाहे वो उलेपुर में थी चाहे वो बासवारा में थी चाहे वो कोता में थी जहां भी हम इनको ले गए हैं जहां उन्होंने गोशना की ह है, वह o रोड, कहसे- दास हो रहा है. और जैसे यह कहए रहा है, यह उखड के जाने वाली रोड नहीं है, हम सब को वह आदत हो गई है कि एक परसार सक दूसरी परसार तक रुपर रहता नहीं है, जही है हां ? हाह, यह उभी कहनी नहीं है ? और मैं इसे आपको यह कहना चाहती हूँ, कि यह आपने जो बात कहीं, वो सठीक उन्सक को नभी है, क्योंकि इस आपके मन ने यह था, यह बनाते जाएंगे, वो चलते जाएंगे, पर यह ने आपको यह कह दिया है कि आने वाले सालों तक वो रोड उखने का नहीं, क्योंकि इनके सब के मेंटिनेंस कॉंट्रेक्ट्स अगरा सब दे चुके हैं, और वो रोड आप मों के सामने आएंगे, और मैं मानती हूँ, कि आप लोग राजस्तान के सब लोग, और पूरा राजस्तान, हमारे इस सड़क तंत्र से खुश हो के जाएंगे, सड़क तंत्र में कोई मेरी जस्वंत गड़ है, वीदा सर नोखा है, सिहाना बुहाना है, और सदार शर्लूंकर अंसर है, चुरू भाले ही है, सान वुतरना हुआ है, जो 321 किलो मीटर है, यह सब मैंने आपके जो ग्याट से उसको बरने की कोशिश ही, पर आपको मेरे को ग्यादे नहीं देते हैं से नहीं कहाँ, उसकी अंदर गुस्त को, यही मेरे कुसा बज़ने नहीं आता है, सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि सालातर महराज जी की कृपा से, और मुहन्दास महराज जी की कृपा से, आज हमको यहाँ दर्शन भी मिले, बजट हो गया, बजट के पुर जो हमारे को तंत्र मिला था, वो ऐसा लड़ खड़ा रहा हुआ, चर्मर आया हुआ, तंत्र मिला था, कि इसमा हम यही सोच रहे थे, कि बज़ट बनाएंगे, तो किस तरीके से दनाएंगे, पैसा लाएंगे, तो कहां से लाएंगे, परंतु जैसे उन्होंने कहा, बगवा हम लोगों ने कहना शुरू कर दिया, कि बज़टी का बार हम लोग नहीं ले सकते, तो मैंने को का, कि एक बार जब तक हमारे लोग खड़े नहीं हो जाते, जब तक इसका भार सरकार रहें करेगी, और जंदा को उससे चुपतारा देने की कोशिश करेगी, चाहे हमको साथ क करोड रुपया, क्यों ना सरकार के कंदे की उपर लेना पड़े, आपको सब को मालूम है कि 80,000 करोड का करजा ठोड़ती जो गई थी, उसमें आज 7,000 और 10,000 अलग से हम लोग सरकार ने कंपनी से लेके अपने कंदे पर ले लिया, ताकि आप लोगों की उपर चादा मुने मुसीबत आए, आज मेरे से लोगों ने पूछा कि कितना आपको भार देना पड़ेगा, तो मैं यह बताना चाहती हूँ, आज हम जो सबसीडी ग्रेट पे दे रहे हैं करीबन 8,000 करोड रुपया, सारे 8,000 करोड रुपया जनता का अपने उपर देने का हम लोगों ने सोच पड़ाई लिखाई के लिए कॉलेजे स्कूर्स, अब आपके देख लीजे दो बड़े-बड़े उनिवर्स्टी स्किल के आ रहे हैं, जेपुर के अंदर, परिंटो सीकर का आपका मेडिकल कॉलेज, चूरू का आपका मेडिकल कॉलेज, आभी इसी छिसने के अंदर, दो- पे अलग से रख के उसका काम चालू करने का आपको वाहिदा किया है, हमारे चार जो बड़े-बड़े महा पे जा रहे थे, उनको शुरू करने का काम, दो यि उनिवश्टी की काम थे, उनसब को पूरा करने का हम लोगा पने आपने तर, लिखे और लिखें के तो आपने ब आब आपके उपर भार नहीं बने तो उनके पास य पैसा आता रहेगा। वुर्म के नोपनी आपकी, नोपरी नोपरी मिल जएगी। तो उनके माचा पिखा के उपर जोजनने होुदी। अब इनको 17 तरीच को और पोर्शनाय हूंगी । और उसके बाद और भी होंगी, इसलिए मैं सब कुछ तो यहां कुछ चेहना नहीं चाहती हूँ, पर अंको करिसाब ने एक बात उठाई, पानी की बहुत जोगरदा समस्या आगे चल कि राजस्तान को होने वाली है, हम लोगों ने, करिसाब ने पानी अंदर लाने की बात हम सोचते हैं कि समंदर का पानी साफ करके हम लाएंगे, क्योंकि आने वाले समय के अंदर हमायबा जिता पानी नहीं है, ऐसी है, मुख्यमंती जर्थ वावलंबर योजना के साथ, जो नीचे का पानी जो नीचे चला गया है, उसको उपर लाने के हम पोशिश चरूर करेंग समय तो लगेगा, पर अगर सफना नहीं होगा, तो इसको हम लोग पूरा भी नहीं कर सकें, आज मैं आप लोग सब को बहुत बहुत बंदेवाद देना चाहती हूँ, कि ऐसे मौके पे आप लोग सब यहां आए, इन्हों मेरे को यही का, कुछ बचता है तो बता देना, मैं सब यहां आए, बज़िट का काम हो गया, आशिवाद हम लोगों को मिल गया, आप लोगों ने भी प्यार अपना दिया, हमारे लिए मैंने तो यही का, कि 36 की 36 कौम अपने हैं, अपने परिवार के हैं, और इस परिवार को मजबूत रखने का एक बहुत बढ़ा संकल इस पा इस परिवार को में आएं, बहुत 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 भाँ ठत्को धन्यवाद